हेलो एवरीवन, देखिए जो आज की क्लास है इसमें हम लोग strain hardening और बॉशिंजर मैकेनिज्म को सीखेंगे। बॉशिंजर इफेक्ट जो होता है उसको सीखेंगे। जो लास्ट क्लास थी आपको याद हो तो उसमें मैंने strengthening mechanism सिखाए थे आपको। उसमें हमने देखे थे ग्रेन रिफाइनमेंट क्या होता है या ग्रेन साइज रिडक्शन क्या चीज़ थी। फिर हमने देखा था एक एलोइंग करके या सॉलिड सॉल्यूशन strengthening करके एक टर्म थी, वो सीखी थी। फिर थर्ड strengthening mechanism आता है strain hardening, राइट। और तीनों में मैंने आपको एक बेसिक प्रिंसिपल सिखाया था कि वो बेसिक प्रिंसिपल ये था, डिसलोकेशन को पकड़ो, उसके मोशन को प्रिवेंट करो, स्टॉप करने की कोशिश करो, मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी। यही मैकेनिज्म जो पुरानी दोनों वीडियोस थी, पुरानी दोनों मेथड्स थी, उनमें अपन ने कवर किया था। अगर नहीं देखा हो तो मेरी इस वीडियो में जाके चेक कर सकते हैं, राइट। अपन अभी स्टार्ट करते हैं strain hardening या work hardening, ये क्या चीज़ है। तो देखो ऐसा है, सबसे पहले तो तुम आओ एक ही डेफिनेशन पढ़ो। क्या लिखा है, phenomenon by which a ductile material becomes harder and stronger when deform plastically. कोई डक्टाइल मटेरियल को हार्ड या स्ट्रॉन्गर बनाना by plastically deforming it is known as strain hardening mechanism या work hardening, right. Work hardening क्यों बोलते हैं वो चीज़ अभी मैं बताऊंगा, ठीक है। बेसिकली अगर शुद्ध हिंदी में बोलूँ तो ऐसा है कि यार मटेरियल को तुमने पकड़ा, उस पर plastic deformation किया, मतलब उसको प्लास्टिकली डिफॉर्म किया, ऐसा करने से मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, उसकी yield strength, ultimate tensile strength बढ़ जाएगी, या अपन बोल दे कि उसकी डक्टिलिटी डिक्रीज हो जाएगी। इसी फिनोमिनन को आप बोलते हो strain hardening या work hardening, राइट। तो ये पॉइंट भी क्लियर है। It increases strength and hardness but ductility will going to be decrease. जो भी मैकेनिज्म इन जनरल जो भी स्ट्रेंथ और हार्डनेस इंक्रीज करेगा वो डक्टिलिटी को डिक्रीज ही करने वाला है, राइट। अब जरा इस डायग्राम पे फोकस करो, ठीक है। इस डायग्राम में बेसिकली क्या है, यहाँ पे अपन ने ऐसा किया है कि एक स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व है, ठीक, स्ट्रेस स्ट्रेन कर्व था। तुमने क्या किया कि जो मटेरियल था, मान लो अपन उस पर टेंसाइल लोडिंग लगा रहे हैं, ये जैसे यूटीएम के अंदर मान लो ये स्पेसिमेन है और इस पर तुम लोड पी अप्लाई कर रहे हो, टेंसाइल स्ट्रेस या टेंसाइल लोड पी अप्लाई कर रहे हो, राइट। उसको पकड़ के अपन खींच रहे हैं यूनिवर्सल टेस्टिंग मशीन की हेल्प से। अब अपन ने क्या किया कि इसको खींचते खींचते अपन जो यील्ड पॉइंट है, जैसे ये अपर यील्ड पॉइंट है यहाँ पे, ठीक, और ये जो है ये लोअर यील्ड पॉइंट है। तो यील्ड पॉइंट और ये जो अल्टीमेट पॉइंट है, अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ वाला पॉइंट you, इसके बीच का ये जो रीजन दिख रहा है जिसमें मैंने लिख रखा है रीजन ऑफ work hardening, इस बीच के कहीं रीजन में कोई पॉइंट था डी, ठीक, क्या पॉइंट था डी, जो कि आपको इस डायग्राम में यहाँ पे दिख रहा है, ठीक। तो मैंने क्या किया, उस पॉइंट तक मैं ले गया स्पेसिमेन को, मतलब मैंने उस पर उतना स्ट्रेस अप्लाई किया है, ठीक, ये जो अपना स्पेसिमेन था अपन ने उस पर इतना स्ट्रेस अप्लाई किया कि मटेरियल प्लास्टिकली डिफॉर्म होना स्टार्ट हो चुका है। और अब अपन ने क्या किया कि ये जो स्ट्रेस अप्लाई कर रहे थे या ये जो लोड अप्लाई कर रहे थे पी, भैया ये लोड को ज़ीरो कर दिया। ठीक, तो इस डी पॉइंट पे अपन ने ले जाके क्या किया, मटेरियल के ऊपर से स्ट्रेस हटा दिया, जो आप लोड उस पर अप्लाई करके रखे हुए तो वो लोड अपन ने रिमूव कर दिया। तो जब लोड रिमूव किए तो भैया क्या होगा, ये कर्व जो है ये ऐसा अनलोडिंग कर्व बनेगा और ये जो अनलोडिंग कर्व है ये अप्रॉक्सीमेटली पैरेलल जाता है इस लोडिंग कर्व के। ठीक, तो ये जो यहाँ पे ऐसी स्ट्रेट लाइन थी उसके ठीक पैरेलल ये पे पैरेलल पे ये अनलोडिंग कर्व बना हुआ है। ठीक है, तो अभी यहाँ तक का पॉइंट क्लियर है। अनलोडिंग कर्व क्या चीज़ थी, अपन ने क्या किया, मटेरियल को स्ट्रेस किया, मतलब मटेरियल को उस पॉइंट तक प्लास्टिकली डिफॉर्म किया कि वो पॉइंट यील्ड स्ट्रेंथ और अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ के बीच में कहीं आ जाए। ठीक, या मटेरियल को सिंपली मैं बोलूँ प्लास्टिकली डिफॉर्म कर दिया, और प्लास्टिकली डिफॉर्म करने के बाद अपन ने उस पर से लोड हटा दिया, लोड रिमूव कर दिए, तो ये अनलोडिंग कर्व बना। अब अनलोडिंग कर्व बनने के बाद में भैया अब अपन ने क्या किया, अब इस मटेरियल को वापस से अपन ने स्ट्रेस उस पर लगाना चालू किया या उस पर लोड वापस से इंक्रीज करना चालू किया। तो भैया जब वापस से लोड इंक्रीज करे तो ये री अप्लाई करेंगे जब लोड को, तो यही कर्व वैसा का वैसा ट्रेस होगा। स्ट्रेस बढ़ने लगे बढ़ने लगे बढ़ने लगे, वापस ये कर्व गया पॉइंट डी तक। ठीक, अब भैया बात यह है कि अब तक भी पॉइंट डी तक भी मटेरियल में एक चीज़ अपन ने ये देखी कि मटेरियल में plastic deformation start नहीं हुआ है। पॉइंट डी के बाद फर्दर आप जब मटेरियल में और स्ट्रेस की वैल्यू इंक्रीज करोगे या लोड जो लगा रहे थे उसकी वैल्यू और इंक्रीज करोगे, तब मटेरियल प्लास्टिकली डिफॉर्म हुआ। ठीक है, फिर से समझो इस बात को। इनिशियल टाइम पे अगर मैं बात करूँ तो इनिशियल टाइम पे आपको दे रखा है कि इस पॉइंट पे कहीं पे थी यील्ड स्ट्रेंथ, मतलब इस पॉइंट के बाद इस पॉइंट के इस तरफ अगर बात करूँ तो मटेरियल में plastic deformation start हो चुका है। ये थी मटेरियल की initial yield strength, right. But भैया जब मैंने ऐसे कारनामे किए कि मटेरियल को एक बार प्लास्टिकली डिफॉर्म कर दिया और फिर उस पर से लोड रिमूव किए, तो जब वापस से मैंने लोड अप्लाई किए तो मैंने ये देखा कि जो ये स्ट्रेस की वैल्यू थी, मतलब इस जगह पे कहीं आता, इस जगह पे जो कि इनिशियल यील्ड पॉइंट था मटेरियल का, इस यील्ड पॉइंट के बाद मटेरियल ने प्लास्टिकली डिफॉर्म हो जाना चाहिए था, लेकिन अभी जब मैं री अप्लाई कर रहा हूँ लोड को तो मटेरियल इस पॉइंट के बाद भी कुछ स्ट्रेस जो कि इस डी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग है, डी पॉइंट के करस्पॉन्डिंग जो स्ट्रेस है उतना स्ट्रेस मटेरियल ले पा रहा है बिना plastic deformation के। समझ में आया? मतलब उस स्ट्रेस पे भी मटेरियल प्लास्टिकली डिफॉर्म नहीं हो रहा है। या मैं सिंपली बोल दूं कि मटेरियल की जो यील्ड स्ट्रेंथ है वो बढ़ चुकी है, क्योंकि यील्ड जो था, यील्ड यील्ड पॉइंट जो होता था वो क्या होता था कि जिस पॉइंट के बाद में plastic deformation start हो चुका है, वही तो था। तो मटेरियल का जो यील्ड पॉइंट है वो बेसिकली बढ़ चुका है। पहले ये यील्ड पॉइंट जो है वो यहाँ का ही था, अभी तुम देखो उसका यील्ड पॉइंट इस जगह पे आ चुका है, ये जो पॉइंट अपना डी है।
समझ में आया क्या? तो ये फिनोमिनन क्लियर है कि एक्चुअली क्या हो रहा है, ठीक है। अब देखो ऐसा है कि अपन ने रीज़न तो समझ लिया, मतलब मैकेनिज्म समझ लिया कि strain hardening या work hardening क्या चीज़ है। जो ये पॉइंट था अपन जो बोल रहे हैं कि plastic deformation करने से मटेरियल का जो स्ट्रेंथ है वो बढ़ रही है, ठीक। अब अपन एक्चुअली ये देखेंगे कि वो स्ट्रेंथ कैसे बढ़ रही है, ये कारनामे कैसे हो रहे हैं, राइट। ये पॉइंट क्लियर है फिर से, ठीक है। Phenomenon by which ductile material becomes harder and stronger when it is deformed plastically, ठीक है। ये फिनोमिनन जो है वो उसकी स्ट्रेंथ और हार्डनेस को इंक्रीज करेगा लेकिन डक्टिलिटी को डिक्रीज करने वाला है, ठीक। तो ये तुमको दिख रहा है कि ये सिग्मा वाई नॉट, ये थी ओरिजिनल यील्ड स्ट्रेंथ या इनिशियल यील्ड स्ट्रेंथ बोल दो, और सिग्मा वाई आई जो है इसको बोल दिया yield strength after plastic deformation, ठीक है। तो तुमने देखा कि strain hardening से मटेरियल की यील्ड स्ट्रेंथ इंक्रीज हुई है या उसकी अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ अपन देखेंगे वो भी अभी इंक्रीज होगी, ठीक है। अब देखो इसी पॉइंट को मैंने यहाँ पे थ्योरी में लिख रखा है, तो चाहो तो लिख सकते हो जो पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है। और ये जो नोट्स है इसकी पूरी ये पीडीएफ में telegram group में अपलोड कर दूंगा। telegram group की लिंक जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल रखी है, आप वहाँ जाके चेक कर सकते हो, ग्रुप को ज्वाइन कर सकते हो, ठीक है। क्या लिखा है पढ़ो। When material is deformed plastically up to point D beyond its original yield strength sigma y naught, original yield strength के पीछे उससे आगे की तरफ अपने को मटेरियल को डिफॉर्म करना है, प्लास्टिकली डिफॉर्म करना है। And then stress is release, मतलब अब आपने स्ट्रेस रिमूव करे, ठीक। Now when the load is applied again it was found that the yield strength of material is increase to sigma Y I, ठीक है। जो मैंने समझाया था वो का वही पॉइंट यहाँ पे लिख रखा है, ठीक है। ये चीज़ आपको समझ में आ गई होगी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, इसका रीज़न समझते हैं कि एक्चुअल में जो मटेरियल लेवल पे ये फिनोमिना हो रहा है तो मटेरियली क्या हो रहा है अंदर, जो ये मटेरियल स्ट्रांग होते जा रहा है। देखो ऐसा है, सिर्फ एक पॉइंट यहाँ पे आता है, dislocation dislocation strain field interactions, ठीक है। नंबर ऑफ डिसलोकेशंस के बीच में जो स्ट्रेन फील्ड्स क्रिएट होगी उन स्ट्रेन फील्ड्स में on an average repulsion create हो रहा है, उस रिपल्शन की वजह से डिसलोकेशन का मोशन रिस्ट्रिक्ट हो रहा है और उसकी वजह से मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ रही है। इस पूरे जो भी अभी मैं बोला इसको डायग्राम से समझते हैं तब आपको एकदम क्लियर होगा, ठीक है। जैसे ये डायग्राम देखो, यहाँ पे बेसिकली ये एक स्लिप प्लेन बना रखा है, ठीक। उस स्लिप प्लेन के ऊपर दो डिसलोकेशन तुमको दिख रही है, ठीक है। ये जो ये सिंबल था ना पॉजिटिव डिसलोकेशन का, तो ये दो डिसलोकेशन तुमको दिख रही है, ठीक है। ये सिंबल होता था कि जो एक्स्ट्रा हाफ प्लेन है वो Edge dislocation के ऊपर लाई कर रहा है, ठीक। तो ऊपर की तरफ एक्स्ट्रा हाफ प्लेन है तो भैया जो ये ऊपर के एटम्स होंगे, ठीक है, वहाँ पे क्या होगा, कंप्रेसिव स्ट्रेन फील्ड क्रिएट होगी। वहाँ पे एक extra half plane of atom है तो वो आइट साइड के एटम्स को दूर दूर भगाएगा, मतलब कंप्रेसिव फील्ड क्रिएट करेगा ऊपर की तरफ। सिमिलरली इस वाली डिसलोकेशन में भी ऐसा ही होगा कि यहाँ पे भी ये जो स्ट्रेन फील्ड क्रिएट हो रही है ऊपर की तरफ जो है एक्स्ट्रा हाफ प्लेन है, इसलिए यहाँ पे भी कंप्रेसिव स्ट्रेन फील्ड क्रिएट होगी, राइट। तो ऐसे समझो कि कोई एटम्स अगर मान लो यहाँ पे बीच में कहीं है, तो जो ये स्ट्रेन फील्ड है ये उन एटम्स को दूर भगा रही है कि भाई तुम हमसे दूर जाओ, पुश कर रही है उनको। सिमिलरली जो ये वाली स्ट्रेन फील्ड है ये भी उन एटम्स को क्या बोल रही है कि दूर भगो भैया हमसे, वो उन पे पुशिंग फोर्स लगा रही है। तो क्या मैं बोल सकता हूँ ऑन एन एवरेज अगर अपन बात करें तो ऑन एन एवरेज ऐसा हो रहा है कि तुमको ये दिख रहा है कि ये जो दो डिसलोकेशन है ये एक दूसरे को रिपल्सिव फोर्स लगा रही है। ये डिसलोकेशन इधर भगना चाह रही है और ये डिसलोकेशन इस तरफ भगना चाह रही है। समझ में आया? ठीक है। और नीचे की तरफ जो है वो tension, tensile strain field create हो रही थी, तो उसमें भी यही बात हो रही है कि ये जो इस तरफ वाली टेंसाइल फील्ड है वो एटम्स को अपनी तरफ खींचना चाहेगी, इस तरफ वाली टेंसाइल स्ट्रेन फील्ड जो है वो एटम्स को अपनी तरफ खींचना चाहेगी। दोनों टेंसाइल फोर्स अप्लाई कर रही है एटम्स पे, राइट। मैं ऑन एन एवरेज बोल सकता हूँ कि अगर डिसलोकेशंस का टाइप सेम है, मतलब दोनों ही पॉजिटिव है, ये वाली पॉजिटिव और ये वाली पॉजिटिव, अगर उनके बीच में इंटरेक्शन होता है तो वो दोनों एक दूसरे को रिपेल करना चाहेगी, राइट। वही पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है। क्या लिखा है कि रिपल्शन हो रहा है, किसके बीच में हो रहा है, edge dislocation of same type on the same slip plane exert repulsive force on each other. समझ में आया क्यों रिपल्सिव फोर्स वो एक दूसरे पे क्रिएट कर रहे हैं? Because of strain fields, right. जबकि तुम एक चीज देखो कि अगर अपोजिट स्ट्रेन फील्ड्स हैं, मतलब अपोजिट डिसलोकेशंस हैं अपोजिट नेचर की, जैसे ये पॉजिटिव एज डिसलोकेशन हुई और ये नेगेटिव एज डिसलोकेशन हुई, राइट। इसमें मतलब एक्स्ट्रा हाफ प्लेन जो था वो एज डिसलोकेशन लाइन के ऊपर था, इसमें एक्स्ट्रा हाफ प्लेन जो है वो एज डिसलोकेशन लाइन के नीचे की तरफ है, राइट। तो जब इस तरीके की डिसलोकेशंस एक दूसरे के कांटेक्ट में आएगी, इंटरेक्ट करेगी, तो उनमें अट्रैक्टिव फोर्स डेवलप होगा। क्योंकि तुम एक चीज़ देखो, यहाँ पे अगर बात करें तो ये जो यहाँ पे स्ट्रेन फील्ड है ये कंप्रेसिव स्ट्रेन फील्ड है, राइट। मतलब ये एटम को क्या करना चाहेगी, दूर भगाना चाहेगी, कंप्रेस करना चाहेगी कि भाई दूर भगो। और जो ये वाली स्ट्रेन फील्ड है ये टेंसाइल स्ट्रेन फील्ड है, तो ये एटम्स को अपनी तरफ खींचना चाहेगी, राइट। तो मैं ओवरऑल बोल सकता हूँ कि ओवरऑल अगर अपन बात करें तो ओवरऑल जब अपोजिट टाइप की डिसलोकेशंस एक दूसरे के कांटेक्ट में आएगी, इंटरेक्ट करेगी, तो उनमें अट्रैक्टिव फोर्स डेवलप होगा, उनके बीच में क्या होगा, अट्रैक्शन होगा, right. So attraction between dislocation of opposite type.
वो जब अट्रैक्शन होगा तो वो बेसिकली मिल के एक परफेक्ट क्रिस्टल बना लेगी। ये एक्स्ट्रा हाफ प्लेन यहाँ पे था, ये एक्स्ट्रा हाफ प्लेन यहाँ पे था, ये दोनों मिल गए तो पूरा एक फुल प्लेन बन चुका है, परफेक्ट क्रिस्टल बन चुका है, ठीक है। इसको अपन एक वर्ड बोलते हैं डिसलोकेशन एनिहिलेशन। क्या बोलते हैं? डिसलोकेशन एनिहिलेशन, राइट, लिखा हुआ है यहाँ पे डिसलोकेशन एनिहिलेशन, ठीक है। तो ये चीज़ क्लियर है क्या? अपोजिट टाइप की अगर आती है एक दूसरे के कांटेक्ट में तो अट्रैक्टिव फोर्स डेवलप होगा, ठीक है। अब देखो ये तो था डिसलोकेशन के बीच में इंटरेक्शन जो हो रहा है उसकी बात अपन ने कर ली, राइट। जब मटेरियल को प्लास्टिकली डिफॉर्म करते हैं, ठीक, यहाँ पे ध्यान दो, तो क्या होता है, plastic deformation करने से जो मटेरियल में डिसलोकेशन थी, नंबर ऑफ डिसलोकेशन है, उनका अमाउंट बढ़ते जाता है, या मैं बोल दूँ डिसलोकेशन डेंसिटी इंक्रीज हो रही है, राइट। पर यूनिट वॉल्यूम जो डिसलोकेशन है उनका अमाउंट इंक्रीज हो रहा है। अब अगर मैं बोल दूँ कि अगर उनका अमाउंट इंक्रीज हो रहा है तो मैं ये बोल सकता हूँ ना कि उनके बीच की जो एवरेज डिस्टेंस होगी वो डिक्रीज हो रही होगी, वो एक दूसरे के पास पास आ रही होंगी, राइट। और होता क्या है इन जनरल, देखो सेम नेचर की डिसलोकेशन भी इंटरेक्ट करेगी और अपोजिट नेचर की डिसलोकेशंस भी इंटरेक्ट करेगी, बट क्या होता है कि ऑन एन एवरेज जो सेम नेचर की डिसलोकेशंस होती है उनका इंटरेक्शन ज़्यादा होता है, ठीक, as compare to opposite dislocations. तो इसलिए ऑन एन एवरेज अगर अपन बात करें तो जो जब सेम नेचर्स की डिसलोकेशन मतलब पॉजिटिव और पॉजिटिव डिसलोकेशन एक दूसरे से इंटरेक्ट करी, उनमें रिपल्सिव फोर्स लगा, रिपल्सिव फोर्स लगा, या मैं बोल दूं कि एक डिसलोकेशन ही दूसरी डिसलोकेशन के मोशन को रोकना चाह रही है, बेक स्ट्रेस क्रिएट करना चाह रही है, राइट। और अभी अपन ने पढ़ा यार कि strengthening mechanism का प्रिंसिपल क्या होता है, उसका बेसिक प्रिंसिपल यही तो था कि डिसलोकेशन के मोशन को रेस्ट्रिक्ट करो, मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ जाएगी, राइट। तो यहाँ पे समझ आया कि ऑन एन एवरेज जो इंटरेक्शन हो रहा था डिसलोकेशन के बीच का वो रिपल्सिव था, और इस वजह से डिसलोकेशन का जो मोशन है वो अपोज हो रहा है और इस वजह से मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ रही है, राइट। यही पॉइंट मैंने यहाँ पे लिख रखा है, देख लो, पढ़ लो क्या लिखा हुआ है। Upon plastic deformation dislocation density increases, so average distance between dislocation decreases and they come closer, right. Plastic deformation होगा, डिसलोकेशन की डेंसिटी बढ़ेगी, उनका अमाउंट इंक्रीज हो रहा है, उनके बीच की एवरेज डिस्टेंस डिक्रीज होगी, वो एक दूसरे के पास आएंगी। और एवरेज अगर बात करें ऑन एन एवरेज जो dislocation dislocation strain field interactions हैं वो रिपल्सिव होंगे, क्योंकि मैंने बताया कि ऑन एन एवरेज जो सेम टाइप की डिसलोकेशन है वो एक दूसरे के ज़्यादा पास आ जाती है, इसलिए रिपल्सिव नेचर क्रिएट होगा, रिपल्सिव फोर्स क्रिएट होगा। इसलिए अपन बोल दें कि ओवरऑल अगर बात करें तो motion of dislocation is hindered by the presence of other dislocation, so stress to deform the material now gets increased because motion of dislocation is getting restricted by the, by the other dislocations, right? समझ में आया strain hardening क्या चीज़ थी? देखो ये थोड़ा सा थ्योरी टॉपिक है, बट क्या है कि अभी अपन ना एक strain hardening लॉ होता है या work hardening लॉ होता है वो पढ़ने वाले नेक्स्ट लेक्चर में। उस पर ट्रू स्ट्रेस और ट्रू स्ट्रेन की एक इक्वेशन है, उसके ऊपर बहुत सारे न्यूमेरिकल आते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो ये जो लेक्चर है ये उसका बेसिकली थ्योरी पार्ट है, ठीक है, कि मटेरियल लेवल पे क्या फिनोमिना हो रहे हैं वो मैंने तुमको सिखाया, ठीक है। ये पॉइंट अगर सीखोगे तो वो जो न्यूमेरिकल है वो तुमसे इजीली सॉल्व हो जाएँगे, राइट। अब अगर आगे की बात करें तो आगे जो है वो कंक्लूजन क्या लिखा है, कंक्लूजन एक ये था कि देखो अगर तुमको ये याद हो तो मैंने एक चीज़ तुमको सिखाई थी कि plastic deformation का मैकेनिज्म अपन ने बात की थी, ठीक है। इस वीडियो में जाके चेक करना, इस वीडियो में मैंने बता रखा है। तो वहाँ पे अपन ने देखा था कि स्लिप और Twinning, ये दो मैकेनिज्म अपन ने देखे थे कि plastic deformation के दो मैकेनिज्म थे, स्लिपिंग और Twinning. स्लिपिंग जब पढ़ा था तो वहाँ अपन ने एक बात करी थी कि भैया मटेरियल में जब डिसलोकेशन आ जाती है तो डिसलोकेशन के आ जाने से मटेरियल जो है वो लोअर स्ट्रेस पे ही फेल हो जाता है या लोअर स्ट्रेस पे ही प्लास्टिकली डिफॉर्म हो जाता है, ठीक। ये बात अपन कर चुके हैं। और अभी तुमने strain hardening पढ़ा, इसमें अपन ने क्या बोला कि जब बहुत सारी डिसलोकेशन आई उससे मटेरियल की स्ट्रेंथ बढ़ गई। दोनों एकदम कॉन्ट्राडिक्टरी नहीं हुए क्या? देखो वही चीज़ मैंने यहाँ पे लिखा है, क्या लिखा है कि although presence of dislocation lowers the shear stress required to cause slip, right. Dislocation के होने से जो shear stress material को फेल करने के लिए या मटेरियल को प्लास्टिकली डिफॉर्म करने के लिए जो shear stress required है वो डिक्रीज होगा, ये बात करेक्ट है। लेकिन फिर भी still dislocation can interfere with each other and cause strain hardening. मतलब ये पॉइंट ये बोल रहा है कि डिसलोकेशन जो है वो एक दूसरे के साथ में इंटरेक्ट कर सकती है और ऑन एन एवरेज उनके बीच का जो इंटरेक्शन है, जो इंटरफेरेंस है, वो रिपल्सिव नेचर का होगा और उस रिपल्सिव नेचर के होने के कारण मटेरियल की जो स्ट्रेंथ होगी वो बढ़ जाएगी और उसी को अपन ने बोल दिया strain hardening.
अरे समझ में आया क्या? ठीक है क्या? तो ये कंक्लूजन जो पॉइंट लिखा है वो भी क्लियर है, ठीक है। अब देखो एक पॉइंट ऐसा था कि ऊपर के ग्राफ में एक ये पॉइंट छूट गया था, इलास्टिक रिकवरी वाला एक पॉइंट था, वो चीज़ समझो। और ये भी क्लियर है रीजन ऑफ work hardening अब समझ में आया कि रीजन ऑफ work hardening का मतलब ये है कि ये पॉइंट जो है बेसिकली लाई करता है बिटवीन यील्ड स्ट्रेंथ, जो यील्ड पॉइंट होता है वो पॉइंट से लेके जो यूटीएस है अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ, इस पॉइंट के बीच का जो रीजन होता है उसको अपन बोलते हैं work hardening का रीजन। या मैं बेसिकली बोल दूं कि इस रीजन में plastic deformation हो रहा है मटेरियल में, तो ये जो plastic deformation वाला रीजन है इसी को बोलते हैं work hardening रीजन या रीजन ऑफ strain hardening. जो तुम मैन्युफैक्चरिंग टेक्नोलॉजी पढ़ते हो तो मैन्युफैक्चरिंग में तुम एक वो पूरा फिनोमिना नहीं पढ़ते हो, मेटल फॉर्मिंग वाला जो पार्ट आता है, रोलिंग है, फोर्जिंग है, शीट मेटल ऑपरेशन है, वो सारे के सारे ऑपरेशन मटेरियल की जो ये वाली रेंज है ना, work hardening की रेंज, इसी रेंज में परफॉर्म किए जाते हैं, ठीक है। इसी रेंज में मटेरियल को प्लास्टिकली डिफॉर्म किया जाता है और उसमें कोल्ड वर्किंग की जाती है, राइट। एक पॉइंट ये था इलास्टिक स्ट्रेन रिकवरी, ये चीज़ सिखाना थी। ये क्या चीज़ है ऐसे समझो कि अपन ने देखो डी पॉइंट तो तुमको क्लियर है, डी पॉइंट तक अपन मटेरियल को लेके गए थे और डी पॉइंट के ऊपर अभी मान लो मैंने इस मटेरियल में से लोड रिमूव नहीं किया, तो उस पॉइंट पे अगर तुम बोलो कि टोटल स्ट्रेन कितना है तो तुम बोलोगे कि सर यहाँ से लेके यहाँ तक ये जो वैल्यू है ये हुआ मटेरियल में जो टोटल स्ट्रेन की वैल्यू है, ट्रू स्ट्रेन की वैल्यू है वो है, राइट। जब भैया डी पॉइंट के ऊपर पहुंच के तुमने लोड रिमूव किए तो ये कर्व, अनलोडिंग कर्व जो है वो ऐसा पैरेलल चला, इस लाइन के पैरेलल चला और पैरेलल चल के यहाँ पे आ गया, ठीक। तो जो इतना स्ट्रेन है, इतना स्ट्रेन बेसिकली मटेरियल ने रिकवर कर लिया, राइट। इसको अगर मैं एक एग्जांपल से समझाऊं तो ऐसा समझो कि ये मान लो ये एक मटेरियल था, उसको तुमने टेंसाइल फोर्स लगाया, टेंसाइल फोर्स लगा के मान लो उसकी इनिशियल लेंथ थी 90 एम एम, तुमने उस पर टेंसाइल फोर्स लगा के उसकी लेंथ को कर दिया 100 एम एम, कितना 100, राइट, ये आ गया 100। वो था इस पॉइंट डी के ऊपर जो टोटल स्ट्रेंथ था, ठीक है। वो 100 M M length divided by original length 90 कर दो, मतलब स्ट्रेन जो है वो क्या होता है, change in length upon original length, तो 100 माइनस 90 डिवाइडेड बाय 90 कर दो, तो वो जो वैल्यू आएगी वो था ये टोटल स्ट्रेन, राइट। अब मैं क्या बोल रहा हूँ कि जब भैया तुमने इस पॉइंट पे मटेरियल में से लोड रिमूव किया, राइट, मटेरियल में से लोड रिमूव किया, 100 एम एम तक अपन ने उसको इलोंगेट कर दिया, अब अपन ने लोड हटाया, तो इस जगह पे कर्व आ चुका है। इसका मतलब बेसिकली ये है कि जब तुमने लोड रिमूव किया तो इसकी कुछ लेंथ कम हुई है, राइट, हंड्रेड नहीं बची है, कुछ लेंथ कम हुई है, मान लो अप्रॉक्सीमेटली जो भी नाइन्टी फाइव एम एम हो गई या नाइन्टी एट ले लो, नाइन्टी एट एम एम ले ली, ठीक। तो ये समझ में आया कि इतना जो स्ट्रेन था वो मटेरियल ने रिकवर किया है, ठीक, रिकवर कर लिया है मतलब लोड हटाने पे वो स्ट्रेन रिमूव हो गया था, इसलिए उसको बोला इलास्टिक स्ट्रेन, या इस फिनोमिना को बोल दिया इलास्टिक स्ट्रेन रिकवरी, राइट। कुछ लोग इसको स्प्रिंग बैक इफेक्ट भी बोलते हैं कि स्प्रिंग बैक का मतलब ये कि स्प्रिंग ने जो है वो अपना मतलब फोर्स रिमूव करने पे initial shape and size gain कर लिया, राइट, समझ में आया। तो इलास्टिक स्ट्रेन रिकवरी क्लियर है। ये कंसेप्ट जो है एक बहुत शानदार न्यूमेरिकल आएगा, अगले लेक्चर में मैं करवाऊंगा, उसमें कंसेप्ट यूज़ होगा, ठीक है। अब अपन आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। नेक्स्ट पॉइंट ये था कि जो strain hardening अपन ने पढ़ा है इसको कोल्ड वर्किंग की हेल्प से समझ सकते हैं। कोल्ड वर्किंग क्या चीज़ है? कोल्ड वर्किंग है कि अमाउंट ऑफ strain hardening, आपने कितना कितना मटेरियल को प्लास्टिकली डिफॉर्म किया, ठीक है, वो डिनोट कर रहा है कोल्ड वर्किंग को, राइट। देखो पहले तो फॉर्मूला समझो, फिर मैं बताऊंगा कोल्ड वर्क का यहाँ पे क्या मतलब है। परसेंटेज ऑफ कोल्ड वर्क जो है वो बेसिकली होता है A naught minus A D upon A naught into hundred. A naught जो है वो है मटेरियल का इनिशियल क्रॉस सेक्शनल एरिया या ओरिजिनल क्रॉस सेक्शन एरिया, और ए डी जो है वो डिफॉर्म क्रॉस सेक्शनल एरिया। जब मटेरियल में तुमने plastic deformation अप्लाई कर दिया तो जो क्रॉस सेक्शनल एरिया है वो है A D, right. Percentage of cold work clear है, ठीक है। अब देखो जो strain hardening होती है उसको परसेंटेज ऑफ कोल्ड वर्क से भी कई बार दिखाया जाता है, मैथमेटिकली शो किया जाता है। बात ये आती है कि यहाँ पे कोल्ड वर्ड क्यों यूज़ कर रहा हूँ, ये सी डब्ल्यू का मतलब है कोल्ड वर्किंग, राइट, लिख देता हूँ कोल्ड वर्क, ठीक है। अब यहाँ पे कोल्ड वर्ड क्यों यूज़ किया, क्यों हॉट नहीं यूज़ किया, तो भैया ऐसा है कि जो strain hardening जो परफॉर्म होती है ना वो इन जनरल अगर बात करें तो रूम टेम्परेचर पे ही परफॉर्म होती है, राइट। मैक्सिमम मटेरियल जो होते हैं उनका जो मेल्टिंग पॉइंट टेम्परेचर होता है वो रूम टेम्परेचर से कई गुना ज़्यादा होता है, ठीक है, 300-400 डिग्री सेंटीग्रेड, 500 डिग्री सेंटीग्रेड या और ज़्यादा। और रूम टेम्परेचर अपना कितना है, 27 डिग्री सेंटीग्रेड, राइट। तो रूम टेम्परेचर बहुत कम है as compare to melting point temperature, या मैं बोल दूं कि रूम टेम्परेचर जो है वो कोल्ड हुआ as compare to melting point temperature, इसलिए यहाँ पे कोल्ड वर्किंग वर्ड आ रहा है कि कोल्ड वर्किंग जो कोल्ड वर्क जो कोल्ड वर्ड यहाँ पे आ रहा है वो किस वजह से आ रहा है कि जो जिस टेम्परेचर पे strain hardening परफॉर्म हो रही है वो strain hardening कोल्ड है in relative to melting point temperature, right. समझ में आया, ठीक है।
अब देखो ये ग्राफ देखो, ये लो कार्बन स्टील का ग्राफ है, ठीक है। लो कार्बन स्टील क्या होता है, इसके जो कंपोनेंट्स हैं कि लो कार्बन स्टील में भी कितना परसेंट कार्बन है, ये सब बात अपन आगे पढ़ेंगे जब phase diagram करेंगे, राइट। अभी सिर्फ ऐसा समझो कि लो कार्बन स्टील के ग्राफ थे और तीन अलग-अलग पॉइंट थे। एक ग्राफ बना था जब कोई कोल्ड वर्किंग नहीं की, नो strain hardening है, तो जीरो परसेंट कोल्ड वर्क में तुमने देखा कि ये जो ये वाला ग्राफ है यहाँ पे मैंने बना रखा है, ऐसा कुछ बना हुआ है, राइट। ऐसा कुछ चल रहा था और ऐसे चलते चलते ये ऐसा कुछ यहाँ पे आके ऐसा बनाएगा, राइट। जब फोर परसेंट कोल्ड वर्क किया तो तुमने देखा, देखो इनिशियल टाइम पे यील्ड स्ट्रेंथ मान लो ये था कि ये थी इनिशियल टाइम पे यील्ड स्ट्रेंथ। जब फोर परसेंट कोल्ड वर्क किया तो मटेरियल की यील्ड स्ट्रेंथ कुछ इस जगह पे आ चुकी है, ठीक है, और उसका जो अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ पॉइंट है, यूटीएस पॉइंट भी इंक्रीज हो चुका है, वो यहाँ पे आ चुका है, ठीक। पहले ये था और यूटीएस पॉइंट ये था। सेकंड केस में ये यील्ड, यील्ड पॉइंट ये बना, यूटीएस पॉइंट ये बना। थर्ड केस में बात करो जिसमें तुमको दिख रहा है ट्वेंटी फोर परसेंट कोल्ड वर्किंग की, मतलब यहाँ पे और ज़्यादा strain hardening की, तो यील्ड पॉइंट जो होगा, यील्ड स्ट्रेंथ जो होगी वो यहाँ कहीं होगा, तो ये यील्ड पॉइंट इस जगह पे और जो यूटीएस पॉइंट है वो इस जगह पे, राइट। तो तुमको ये चीज़ क्लियर है क्या? कोल्ड वर्किंग करने से तुमने एक पॉइंट देखा कि जो मटेरियल की यील्ड स्ट्रेंथ है और जो अल्टीमेट टेंसाइल स्ट्रेंथ है वो बढ़ गई। और डक्टिलिटी, तुम एक चीज़ देखो, डक्टिलिटी था मैंने बताया था कि जो ये परसेंटेज इलोंगेशन होता है, डक्टिलिटी को मैथमेटिकली परसेंटेज इलोंगेशन की हेल्प से अपन बताते थे, ठीक है, कि जो फ्रैक्चर पे लेंथ है वो लेंथ में से घटा दो ओरिजिनल लेंथ, डिवाइडेड बाय कर दो ओरिजिनल लेंथ, राइट, इंटू हंड्रेड कर दो। ये था परसेंटेज इलोंगेशन। ये चीज़ मैंने तुमको सिखाई थी, पहले ही बता चुका हूँ। तो तुम एक चीज़ देखो कि जब जीरो परसेंट कोल्ड वर्क था तब सबसे ज़्यादा परसेंटेज इलोंगेशन हुआ, फोर परसेंट पे जो परसेंटेज इलोंगेशन है वो और कम है, राइट, और ट्वेंटी फोर परसेंट पे और कम हो चुका है, राइट। तो मतलब मैं ये बोल सकता हूँ कि अगर मैं एक डक्टिलिटी का ग्राफ ड्रॉ करूँ तो डक्टिलिटी का ग्राफ कुछ ऐसा जाएगा, ठीक है। डक्टिलिटी जो है वो डिक्रीज हो रही होगी with percentage of cold work. जितना ज़्यादा कोल्ड वर्किंग करोगे या जितना ज़्यादा strain hardening परफॉर्म करोगे उतना स्ट्रेंथ और हार्डनेस इंक्रीज होगी और उतना ही डक्टिलिटी डिक्रीज होगा, ठीक है। क्लियर है क्या ये पॉइंट? एक एक पॉइंट क्लियर है? क्या था strain hardening? अब देखो एक छोटा सा पॉइंट आता है bauschinger effect. Bauschinger effect बोल दूं या स्ट्रेन सॉफ्टनिंग या वर्क सॉफ्टनिंग बोल दूं, राइट।
तीनों एक ही नाम है। क्या चीज़ है समझो, इस डायग्राम को देखो फिर तुमको ये चीज़ समझ में आ जाएगी। यहाँ पे बेसिकली अपन ने ये किया है कि वही एक अपना स्पेसिमेन था, उस पर इनिशियल टाइम पे अपन टेंसाइल फोर्स लगा रहे हैं, राइट। टेंसाइल फोर्स लगाया तो मटेरियल का कुछ ग्राफ ये ऐसा बना, तुमने स्ट्रेस स्ट्रेन लगाया, ठीक है, और अपन ने क्या किया कि plastic deformation की रेंज में लेके जा चुके। ये रहा मटेरियल का यील्ड पॉइंट, उसके करस्पॉन्डिंग जो है ये थी सिग्मा वाई टी, मतलब yield strength in tension, right. तुम उस पॉइंट के भी पीछे जा चुके हो, मटेरियल को तुम प्लास्टिकली डिफॉर्म कर चुके हो। फिर भैया अपन ने ये किया कि एक पॉइंट पे जाके तुमने ये लोड रिमूव कर दिए, राइट। अगर लोड रिमूव किए तो भैया अनलोडिंग कर्व बनेगा, और अनलोडिंग कर्व मैंने बताया था कि ये पैरेलल ही चलेगा, इस लाइन के पैरेलल चलेगा, तो ये अनलोडिंग कर्व भैया ये पैरेलल चलते चलते यहाँ पे आ गया, राइट, ठीक है। अब अपन क्या कर रहे हैं कि जो फोर्स था, फोर्स की डायरेक्शन अपन ने रिवर्स कर दी, मतलब अब तुम जो यहाँ पे स्ट्रेस लगा रहे हो या लोड लगा रहे हो वो तुम क्या कर रहे हो, कंप्रेसिव लोड लगा रहे हो। पहले टेंसाइल लोडिंग थी, फिर प्लास्टिकली डिफॉर्म किया, प्लास्टिकली डिफॉर्म करने के बाद में अपन ने क्या किया, अब कंप्रेसिव लोड लगाना चालू कर दिया। तो कंप्रेसिव लोड लगाना चालू किया तो कर्व कुछ ऐसा गया पीछे की तरफ, यहाँ पे जाके कुछ ऐसा हुआ। और तुमने देखा कि इसमें जो मटेरियल का जो यील्ड पॉइंट था कंप्रेशन में, वो यहाँ कहीं पे आ गया, इस जगह पे, राइट। और उसको मैंने लिखा yield strength sigma Y C, yield strength in compression, ठीक है, ठीक है। अब एक फिनोमिना तुमने यहाँ पे देखा कि भैया जो ये कंप्रेशन की यील्ड स्ट्रेंथ आई है सिग्मा वाई सी, वो लेस है as compare to yield strength in tension, ठीक है, as compare to yield strength in tension. या मैं ऐसा बोल दूं कि जो कंप्रेशन में यील्ड पॉइंट आया है वो पहले ही आ गया एज कंपेयर टू अगर मान लो तुम कोई टेंसाइल लोडिंग नहीं लगाते। मतलब ऐसे समझो एक स्पेसिमेन था जिस पे तुमने ऐसा किया कि भैया पहले टेंसाइल लोडिंग अप्लाई की, फिर स्ट्रेस रिमूव किया, फिर वापस उसको रिवर्स डायरेक्शन में उसमें कंप्रेसिव लोड बनाया, ये ग्राफ बना, राइट। एक दूसरा स्पेसिमेन था, उस पर तुमने इनिशियल से ही डायरेक्ट क्या लगाया, कंप्रेसिव लोड लगाया। तो जब तुमने डायरेक्ट कंप्रेसिव लोड लगाया था तो उसका जो कर्व था वो कुछ ऐसा बना, ठीक है, उसका यील्ड पॉइंट यहाँ कहीं आ रहा है इस जगह पे। और जब तुमने यील्ड, जब तुमने टेंसाइल स्ट्रेस लगा के मटेरियल में कंप्रेसिव स्ट्रेस लगाया तब यील्ड पॉइंट यहाँ पे आ गया, राइट। या मैं बेसिकली ऐसा बोल दूँ कि यील्ड पॉइंट पहले ही आ चुका है कंप्रेशन के केस में। इसी फिनोमिना को अपन बोलते हैं bauschinger effect या स्ट्रेन सॉफ्टनिंग, कि मटेरियल सॉफ्ट हो चुका है, राइट, सॉफ्ट हो चुका है मतलब उसका फेलियर जिस पॉइंट पे होना था उस पॉइंट के पहले ही हो चुका है कंप्रेशन में।
ठीक, यही पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है, समझ लो, अपन डेफिनेशन पढ़ लेते हैं क्या लिखा हुआ है। देखो, when material is subjected to tension in the plastic range and then load is released, right? Now a compressive load is applied, then it is found that yield strength in compression is found to be less than yield strength in tension. This is called Bauschinger effect, right? या मैं ऐसा बोल दूं कि जो मटेरियल का यील्ड पॉइंट है वो पहले ही आ चुका है, yield point of the material comes prematurely, right? This is known as Bauschinger effect. इसका अगर अपन रीज़न की बात करें तो ऐसा है कि भैया जब तुम मटेरियल में टेंसाइल फोर्स लगा रहे थे, ठीक, तो तुमने देखो plastic deformation में गए, गए तुम, अगर plastic deformation की रेंज में गए हो तो जो डिसलोकेशन हो रही होगी वो इंक्रीज हो रही होगी, नंबर ऑफ डिसलोकेशन इंक्रीज हो रहा होगा। ये बात अपन ने पहले ही अभी strain hardening में कर ली। और डिसलोकेशंस के बीच में जो स्ट्रेन फील्ड्स हो रही होगी वो in general repulsive strain field होगी, उनके बीच में रिपल्सिव फोर्स होंगे, तो जो डिसलोकेशन है वो एक दूसरे को अपोज कर रही होगी, उससे एक बेक स्ट्रेस क्रिएट हो रही होगी, राइट। अब होगा क्या कि ये जो बेक स्ट्रेस है ना, जब तुम मान लो मटेरियल पे कंप्रेसिव लोड लगाते हो या लोड की डायरेक्शन रिवर्स करते हो, तो ये जो बेक स्ट्रेस थी जो कि अभी अभी तक डिसलोकेशन के मोशन को अपोज कर रही थी, ये बेक स्ट्रेस अब डिसलोकेशन के मोशन को ही सपोर्ट करने लग जाएगी। इस वजह से मटेरियल वीक हो जाएगा, उसकी स्ट्रेंथ कम हो जाएगी, उसका यील्ड पॉइंट बहुत पहले आ जाएगा। यही पॉइंट यहाँ पे लिखा हुआ है कि local back stresses which are generated during the plastic deformation by the tension now starts supporting the dislocation motion when load is reversed, right? Hence dislocation motion becomes easy, so strength of material will get decrease. या मैं बोल दूं कि yield strength in compression जो है वो लेस हो जाएगी as compared to yield strength in tension, ठीक है। तो ये पूरा था strain hardening और Bauschinger Effect का फिनोमिना। जो नेक्स्ट क्लास होगी उसमें हम लोग ट्रू स्ट्रेस और ट्रू स्ट्रेन के ऊपर कुछ न्यूमेरिकल्स देखेंगे, इलास्टिक रिकवरी के ऊपर कुछ न्यूमेरिकल देखेंगे, और बहुत बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है ये, एग्जाम में बहुत पूछा जाता है, न्यूमेरिकल इन पे बनते हैं। तो नेक्स्ट लेक्चर में अपन उसको कवर करेंगे। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।